हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? थर्ड टर्म नल एग्ज़ाम शुरू होने वाला है, इसलिए class 7 के हिस्ट्री के कुछ चैप्टर से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर आपके बीच ला रहा हूँ। तो आज का हमारा विषय है class seventh history chapter 9 development of regional culture. इस चैप्टर से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए है, आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, तो इसे, उम, पूरे वीडियो को बहुत ध्यान से देखें, समझें और अगर आप चाहें तो इसे नोट भी कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, name the famous Sanskrit writer of the medieval period. मध्यकाल के एक प्रमुख संस्कृत के राइटर का नाम बताएं। आंसर है Shankaracharya. Shankaracharya was the greatest scholar philosopher of medieval period. He wrote in Sanskrit language. उन्होंने संस्कृत लैंग्वेज में लिखा था। सेकेंड है, what help the Punjabi language to develop as a popular language of the medieval period. मध्यकाल में पंजाबी को पॉपुलर लैंग्वेज के रूप में डेवलप करने में कौन से कारक मदद किया, किया था? आंसर है, in the medieval period in India Punjabi developed into an important and popular language of the masses because this was the role of the Sikh gurus who reached out to the common people with teaching of universal brotherhood. तो मध्यकाल में सिख धर्म की स्थापना हुई थी और विभिन्न सिख धर्म के जो गुरु थे वो पंजाबी लैंग्वेज में भाईचारे को बढ़ाने के लिए अपनी शिक्षाएं दी थी, जिसके कारण मेडिएवल पीरियड में पंजाबी लैंग्वेज नॉर्थ इंडिया खास करके पंजाब में काफ़ी ज़्यादा विकसित हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is Amuktamalyada? Amuktamalyada क्या है? आंसर है, Amuktamalyada was a poetical work written by Krishnadeva Raya in Telugu language. Vijayanagar साम्राज्य के प्रसिद्ध राजा कृष्णदेव राय ने एक पोएटिकल वर्क किया था, काव्य की रचना की थी, जिसका नाम था अमुक्तमाल्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what developments did the Bengali language experience after 1586? 1586 ईस्वी के बाद बंगाली लैंग्वेज का डेवलपमेंट कैसे हुआ? आंसर है, after 1856 Persian became the language of administration in Bengal, but Bengali was not ignored. It was further enriched and developed as a regional language. 1586 पंद्रह सौ छियासी ईस्वी के बाद पर्शियन एडमिनिस्ट्रेटिव लैंग्वेज बन गया था बंगाल में। बावजूद इसके बंगाली भाषा का काफ़ी विकास हुआ और एक क्षेत्रीय भाषा के रूप में बंगाली भाषा का विकास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was Kathakars, how were they associated with Kathak? कथा कथाकार कौन थे और वह कथा से किस तरह से जुड़े हुए थे? आंसर है, Kathakars were story tellers in the temples of the North India. उत्तर भारत के जो मंदिर थे उनमें वो कहानी सुनाने वाले जो लोग थे वो कथाकार कहलाते थे और कथक शब्द इसी कथा से लिया गया है। जो कथा सुनाया जाता था उसको ब्यूटीफाइड करने के लिए, उसको सुंदर दिखाने के लिए लोग विभिन्न तरह के जो गेस्चर होता था, मूवमेंट होता था और जो सॉन्ग होता था उसको प्रदर्शित करके कथा सुनाते थे। और इस तरह से कथक एक डांस के रूप में डेवलप हुआ और जो कथा हो जाता था वो ज़्यादा सुंदर लगने लगता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was Urdu called the camp language, how did it develop? Urdu एक कैंप लैंग्वेज के रूप में किस तरह से डेवलप हुआ और इसे कैंप लैंग्वेज क्यों कहते हैं? आंसर है, Urdu is also called camp language as it originated in camps of soldiers. और उर्दू लैंग्वेज का जन्म कैंप में हुआ जहाँ सैनिक रहते थे। चूँकि फारस और तुर्की से भारत में सैनिक आए थे और वो अरबी या फारसी बोलते थे, तो इन दोनों भाषाओं के मेल से उर्दू का जन्म हुआ। Urdu is also called camp camp language as it originated in camps of soldiers. This new language came into being with the introduction of Persian and Arabic script during the medieval period. तो जो सैनिक थे फारस से आए हुए, तुर्की से आए हुए, मध्य पूर्व से आए हुए, वो सारे सैनिक कैंप में रहते थे और उस कैंप में ये अरबिक और फारसी ये दोनों भाषाओं के मिलने से उर्दू भाषा का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how is original how is regional literature A good source of history. जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं वो इतिहास के प्रमुख सोर्स हैं। कैसे? Answer, as we know and understand that authenticity, authentic source of history are the are an integral part of the study of the past. हमें पता है कि जो इतिहास के ऑथेंटिक पार्ट है वो इतिहास के जानने के लिए सबसे महत्वपूर्ण सोर्स हैं। Therefore, regional language and literature is an important and reliable source of history. और इसीलिए जो क्षेत्रीय भाषाओं में लिखी हुई रचनाएं हैं वह इतिहास के लिए एक बहुत प्रमुख और विश्वसनीय स्रोत हैं। इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम अ, अलग एक और चैप्टर के क्वेश्चन आंसर लेकर के हम आपके बीच आएंगे और हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। Thank you.